नमस्कार दोस्तों, India ab bolega न्यूज़ चैनल में आप सभी का स्वागत है। BJP ने हो रहे 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर jaunpur में चार प्रत्याशियों के नाम का ऐलान कर दिया है और जिनमें एक नाम जफराबाद विधानसभा से dr.haredra_prasad_singh को प्रत्याशी बनाया है। आइए जानते हैं dr.haredra_prasad_singh के बारे में। इनका जन्म 6 जनवरी उन्नीस सौ बासठ में गांव सेहमलपुर पोस्ट जलालपुर jaunpur में पिता शीतला प्रसाद सिंह और माता इंद्रावती देवी के घर में हुआ और ये एमबीबीएस की डिग्री हासिल किए हुए हैं। और बात करें इनके राजनीतिक शुरुआत की तो 2007 में भारतीय जनता पार्टी से दावेदारी किया था, किंतु नौकरी से इस्तीफा मंजूर नहीं हुआ तो चुनाव नहीं लड़ सके। फिर भाजपा ने इनकी पत्नी डॉक्टर सुभा सिंह को चुनाव लड़ाया था। 2012 में भाजपा ने इनको प्रत्याशी बनाया, लेकिन सफलता नहीं मिली। 2017 में पुनः भाजपा के प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ा और जीत दर्ज की। जफराबाद में 2017 के विधानसभा चुनाव में भाजपा प्रत्याशी रहे dr.haredra_prasad_singh ने चौबीस हजार आठ सौ पैंसठ मतों से सपा के सचिंद्र नाथ त्रिपाठी को हराकर जीत दर्ज किया था। dr.haredra_prasad_singh को पचासी हजार नौ सौ नवासी मत तो सचिंद्र नाथ को इकसठ हजार एक सौ चौबीस मत मिले थे। इसी तरह से 2012 के चुनाव में सपा के सचिंद्र नाथ त्रिपाठी ने बसपा के जगदीश नारायण राय को हराकर जीत दर्ज किया था। भाजपा के प्रत्याशी रहे dr.haredra_prasad_singh इकतीस हजार दो सौ छाछठ मत पाकर तीसरे स्थान पर रहे। 2022 के विधानसभा चुनाव में देखना है कि ये सीट किसकी झोली में जाता है। आपका क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।